तो hey guys, Vinay this side, कैसे हैं आप लोग? भाई देखो, ये हमारी वीडियो नंबर है GRAMMAR_RULES की वीडियो 6, ठीक है। अभी तक हम 5 GRAMMAR की वीडियो कर चुके हैं, ठीक है, जहां से आप GRAMMAR के रूल्स सीख सकते हो। इस वीडियो से पहले 5वीं जो वीडियो है, टोटल 5 वीडियोस इससे पहले मैं डाल चुका हूं, वो देख लेना। टोटल हमारा मकसद है कि हम 150 ENGLISH GRAMMAR_RULES कवर करेंगे, जिसमें सारे, चाहे प्लिंथ टू पैरामाउंट हो, मिरर ऑफ कॉमन एरर्स हो, एसपी बख्शी हो, कितने भी GRAMMAR_RULES हो, वो इस 150 रूल्स में सारे कवर हो जाएं, ठीक है। छोटे रूल्स भी, बड़े रूल्स भी, Important Rules भी, और जहां से कभी कभार आता है वहां से भी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अभी तक हम हमारे 19 रूल्स कवर कर चुके हैं, अब हम नेक्स्ट देखते हैं। आइए, नेक्स्ट रूल है हमारा ट्वेंटियथ। क्या रूल है भाई ट्वेंटियथ? देखो कह रहा है if two actions take place in the past one after the other, the first action will be in past perfect tense and the second action will be in simple past tense. पहले मेरी बात समझो, इसने बोला क्या? ये कह रहा है कि भैया अगर कोई भी दो एक्शन पास्ट में हो रहे हो, देखो दो एक्शन है, एक पहला एक्शन ये है और दूसरा एक्शन ये है। दोबारा मेरी बात समझना, दो एक्शन हो रहे हैं, दो चीजें हो रही हैं, पास्ट में हो रही है, बस जो मैं बताऊं वो समझ लो, काम बन जाएगा आपका। दो एक्शन हो रहे हैं, पास्ट में हो रहे हैं, दोनों एक्शन पास्ट में हो रहे हैं और दोनों एक्शन एक दूसरे के बाद हो रहे हैं, एक दूसरे से रिलेटेड है, वो एक दूसरे पे डिपेंडेंट भी है, ये भी ध्यान रखना, ठीक है। दोनों एक्शन, पहला एक्शन भी पास्ट में हो रहा है, दूसरा भी पास्ट में हो रहा है और एक दूसरे के बाद हो रहा है, एक दूसरे से मिलता जुलता है रिलेशन उनके बीच में। तो ध्यान रखना, जो एक्शन पहले हुआ, मतलब जो एक्शन पहले कवर हुआ उसको आप करते हो किसमें, पास्ट परफेक्ट में, और जो एक्शन बाद में कवर हुआ है, ठीक है, उसको आप रखते हो सिंपल पास्ट में। मतलब, मतलब ये समझो कि भैया अगर मैं बात करूं पास्ट की, कि पास्ट में कोई चीज हुई, तो आपके दिमाग में सीधा आता है कि अगर पास्ट की कोई टाइम की बात कर रहे हैं तो हम सीधा सिंपल पास्ट यूज करते हैं, सही बात है। मगर मैं बोलूं कि वो पास्ट के बारे में मैं बात कर रहा हूं जो इस पास्ट का भी पास्ट है, मतलब मैं उसे कहना चाहता हूं कि वो पास्ट ऑफ द पास्ट है, पास्ट का भी पास्ट। तो ऐसे चीज को दिखाने के लिए मैं यूज करता हूं हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म, मतलब, मतलब पास्ट परफेक्ट टेंस का, पास्ट परफेक्ट टेंस का सिंपल पास्ट का फॉर्मूला होता है सब्जेक्ट प्लस वर्ब की सेकंड फॉर्म प्लस में ऑब्जेक्ट, और इसका होता है subject plus had plus V three. देखो मेरे पढ़ाने का यही तरीका है, मैं मुद्दे की बात करूंगा, ज्यादा बकवास करने की मुझे आदत है नहीं, ठीक है। अब मैं आपकी एक जरा सी रिवीजन करा दूं, एक बार देखो मैंने क्या बोला कि दो एक्शन हो रहे हैं। अभी एग्जाम्पल से समझाऊंगा, बहुत तगड़ा समझ में आएगा, टेंशन मत लेना। मैंने आपको बोला दो एक्शन हो रहे हैं, तो जो पहला एक्शन हो गया, ठीक है, वो रहेगा आपका पास्ट परफेक्ट में, और जो दूसरा एक्शन है वो रहेगा सिंपल पास्ट में, ठीक है। मगर एक कंडीशन ये है कि दो एक्शंस पास्ट में होने चाहिए और दोनों एक दूसरे के बाद होने चाहिए, दोनों एक दूसरे से रिलेटेड होने चाहिए, ठीक है। अब जो मैंने आपको बातें बोली हैं ये मैं समझते हैं जरा, इन चीजों को समझने की कोशिश करते हैं। देखो भाई, इसने बोला आई, एग्जांपल लेते हैं, इसने बोला I saw him before he stopped his car. अब देखो ये जो लिखा है ना, मैंने एक गलत लिखा हुआ है, इसको आपने सही करना है। अब जिस बच्चे को नहीं आता है, जिसे आता भी है, वो मेरे ढंग से समझो। पहले आप ये देखो, कोई नहीं देखेंगे, जैसे आप कहीं से पढ़ेंगे, बुकों से पढ़ेंगे, उसमें लिखा होगा बिफोर जहाँ आ जाए, आफ्टर जहाँ आ जाए, भाई ऐसा कुछ मत देखो, आप बस सेंटेंस का मीनिंग देखो कि उसका सेंट्रल आइडिया क्या निकल रहा है, उसका मीनिंग क्या निकल रहा है। तो आप देखो कह रहा है I saw him before he stopped his car. तो आप ये बताओ पहले हुआ क्या। एक क्लॉज आपका ये है I saw him, ये रहा सब्जेक्ट, ये रही वर्ब, तो सब्जेक्ट और वर्ब मिलकर एक क्लॉज बनता है। यहाँ पे भी सब्जेक्ट है, यहाँ पे भी वर्ब है, तो ये दूसरा क्लॉज है। मुझे आप बताओ कि पहले क्या हुआ है, पहले उसने देखा है या पहले उस बंदे ने गाड़ी रोक दी। तो क्या कह रहा है, I saw him, मैंने उसे देखा, before he stopped his car, उसके गाड़ी रोकने से पहले। दोबारा, ये पर्सन था और ये पर्सन गाड़ी में था, तो ये पर्सन कह रहा है मैंने इस वाले जो अंदर बंदा बैठा है, मैंने इसको देखा इसके गाड़ी रोकने से पहले। तो भाई इसने पहले देखा, ठीक है ना भाई, मैंने पहले देखा उसके गाड़ी रोकने से पहले, तो मैंने पहले देखा है, उसने गाड़ी तो रोकी नहीं, मैंने उसे, मेरी नजर उस पर पहले चली गई थी, ठीक है ना, तो मैंने उसे पहले देखा, तो मेरा जो पहला एक्शन है वो ये है, मेरा पहला एक्शन हुआ फर्स्ट एक्शन ये, उसके गाड़ी रोकने से पहले, तो दूसरा एक्शन ऑटोमेटिकली ये हो गया। तो आप एक चीज ध्यान रखना, जो पहला एक्शन होता है वो कौन से टेंस में रहेगा मेरे भाई, वो रहेगा पास्ट परफेक्ट टेंस में। तो मेरा सेंस होना चाहिए आए बिल्कुल ऐसी, बस पास्ट परफेक्ट में क्या लगता है, पास्ट परफेक्ट में लगता है subject plus had plus V three, ये पास्ट परफेक्ट का है। और दूसरा वाला जो सिंपल पास्ट है उसका क्या होता है, सब्जेक्ट प्लस we to, सही बात है। तो पास्ट परफेक्ट के लिए यहाँ पर हो जाएगा I had, had आ जाएगा, और वर्ब की थर्ड फॉर्म क्या होगी, सॉ की, सी सॉ सीन, तो वर्ब की थर्ड फॉर्म हो जाएगी आपकी सीन, तो क्या हो जाएगा I had seen. आप इस सॉ को काट के भी यहाँ पर सही कर सकते हो, I had seen. ये तो पहला एक्शन आपने कवर करा, ठीक है। दूसरा एक्शन रहेगा सिंपल पास्ट में, तो ये रहा सब्जेक्ट और ये रही वर्ब, जो कि वर्ब सेकंड फॉर्म में ही लिखा है, तो दूसरा वाला तो सिंपल पास्ट में सही है। जिस बच्चे को मेरी बात नहीं समझ में आई होगी वो यहीं वीडियो को रोकना और दोबारा से रिवाइंड करके देखना कि मैं आपको ये कहना चाह रहा हूँ कि उसके गाड़ी रोकने से पहले मैंने उसको देखा, तो मैंने उसको पहले देख लिया उसके गाड़ी रोकने से पहले। बस इसी एग्जाम्पल से आप समझ जाओगे और बाकी और एग्जाम्पल आप खुद कर लोगे। तो ये होना चाहिए यहाँ पर I had seen him before he stopped his car, तो ये होना चाहिए आपका पास्ट परफेक्ट में। ये बेसिकली आपको ऐसे आइडेंटिफाई करना है, ये फर्स्ट एक्शन है और ये आपका है सेकंड एक्शन। जो फर्स्ट एक्शन है, जो फर्स्ट एक्शन है वो फर्स्ट ये है, जो सेकंड है वो सेकंड ये है। फर्स्ट एक्शन रहेगा पास्ट परफेक्ट में, सेकंड एक्शन रहेगा सिंपल पास्ट में। कवर हो गई बात, ये समझ में आ गई। एक और एग्जांपल देखते हैं, आ जाओ। कह रहा है before he understood anything the robber fled, ठीक है, the robber fled मतलब जब तक ही वो कुछ समझता तो जो रॉबर था, जो घर में तोड़, घर तोड़ कर जो चोरी कर रहा था, वो जो चोर था वो भाग गया। तो आप मुझे सम, ये बताओ कि पहले इसने समझा या पहले रॉबर भाग गया? भाई वही तो बोल रहा है, ये बंदा घर आया होगा, इसने देखा, जब तक ये कुछ समझता, मैं घर आया, जैसे मैं जब तक कुछ समझता तब तक जो चोर था वो तो भाग गया। तो मेरे समझने से पहले चोर भाग गया ना, तो चोर पहले भागा है, समझ रहे हो? मैं जैसे कुछ समझता मेरे घर में हुआ क्या, मैंने देखा भाई चोर तो निकल गया खिड़की में से, ठीक है, तो चोर पहले भाग गया, मुझे चीजें बाद में समझ में आई। तो मेरा पहला एक्शन है फर्स्ट ये, सेकंड है ये, बस कहानी कर दो खत्म, ठीक है। ये सब्जेक्ट है यहाँ पे, ये वर्ब है भाई। फर्स्ट एक्शन जो होता है वो होता है पास्ट परफेक्ट में, तो पास्ट परफेक्ट के लिए यही लिखो रॉबर। वर्ब कौन सी लगाओगे, हेल्पिंग वर्ब हैड लगाओगे, और वर्ब की third form flee fled fled रहती है, ये वर्ब की थर्ड फॉर्म ऐसी रहेगी, द रॉबर हैड फ्लेड, ये हो गया। और ये वाला रहेगा आपका सिंपल पास्ट में, तो ये सब्जेक्ट है ही, ये we to है, ये तो करेक्ट लिखा। क्लियर है, लॉजिक क्लियर है? छोटी छोटी वीडियो होगी मेरी पंद्रह से बीस मिनट की, मगर ऐसा लॉजिक दूँगा कि आप जो बच्चा पढ़ रहा है वो ध्यान रखेगा कि खतरनाक समझाए। बस मेरी ध्यान रखना, मुँह में मिट्ठू नहीं कर रहा। अब मुँह में मिट्ठू का भी ईडियम समझो, एक ईडियम पेपर में आता है blow your own trumpet, blow your own trumpet, T R U M P E T, लिख लेना, कई बार एसएससी में आता है, काफी बार आता है। इसका मतलब होता है अपनी शेखी अपने मुँह से मारना, अपने आप की बोस्टिंग करना, to boast, B O A S T, अपनी शेखी मारना, अपनी तारीफ करना, मुँह मियाँ मिट्ठू करना। तो ये ध्यान रखना, देखो वो कैब भी हो रही है भाई, ठीक है। तो ये चीज समझ में आ गई। नेक्स्ट देखते हैं, कह रहा है I met him after I finished my work. अब आप खुद बताओ, ये मत देखो बिफोर या आफ्टर की, यहाँ मीनिंग देखो, कब मिला वो उससे, काम करने से पहले मिला या काम पहले उसने खत्म किया फिर उससे मिला। दोबारा सेंटेंस को पढ़ते, कह रहा I met him after I finished my work. तो भाई पहले मैंने अपना काम, काम खत्म किया और फिर मैं उससे मिला। अब आप लोगों को सबको मालूम है, अब मेरे को भाई जाना है तो पहले मैं वीडियो बनाऊँगा तभी तो अपने दोस्त से मिलूँगा, पहले दोस्त से मिलकर आऊँगा फिर वीडियो बनाऊँगा। मुझे मालूम है आप लोग पहले उससे मिलकर आते हो, ठीक है, फिर आप लोग पढ़ाई करते हो। देखो मगर पहले अपना काम करते हैं, जो एक सीरियस एस्पिरेंट होगा ना वो पहले पढ़ेगा फिर क्रिकेट खेलेगा। तो पहले मैंने अपना काम कब खत्म करा, तो फर्स्ट एक्शन ये है, तो क्या हो जाएगा, I had, had आ जाएगा, फिनिश्ड का फिनिश्ड ही रहेगा, वो यहाँ पे सेकंड है तो फिनिश्ड का थर्ड फॉर्म भी फिनिश फिनिश्ड फिनिश्ड ही रहता है। और जो सेकंड एक्शन है वो मेरा क्या है, वर्ब की सेकंड फॉर्म में रहना चाहिए, बेसिकली सिंपल पास्ट में, तो ये तो सही है, ये रहा, ये we to है, बस सही तो है। I met him after I had finished my work, ठीक है। तो पहले मैंने काम खत्म किया, फिर मैंने क्या किया, फिर मैं मिला, ठीक है ना, after I had finished my work. चलो नेक्स्ट आते हैं, by the time I reach theatre the show started. बताओ, कह रहा है जब तक, जैसे ही जब तक मैं थिएटर पहुंचा जो जो शो था वो स्टार्ट हो चुका था। By the time I reach theatre, जैसे मैं जब तक मैं थिएटर पहुंचा जो शो था वो स्टार्ट हो चुका था। तो पहले वो थिएटर पहुंचा, पहले शो स्टार्ट हो चुका था। वो कह रहा by the time I reach theatre, जब तक मैं थिएटर पहुंचा। अब देखो शो तो पहले स्टार्ट हो गया भाई, तो जैसे शो पहले स्टार्ट हो गया तो क्या हो जाएगा, द शो यहाँ पर हो जाएगा हैड स्टार्टेड, ये हो जाएगा आपका फर्स्ट एक्शन, ये हो जाएगा सेकंड एक्शन। तो ये तो सही लिखा हुआ है, सब्जेक्ट है, ये वर्ब की सेकंड फॉर्म है और सिंपल पास्ट का यही फॉर्मूला होता है। इससे सरल भाषा में मैं आपको क्या बताऊं, आप मुझे बताओ, क्योंकि कई बच्चे होते हैं जिनको दिक्कत आती है, बट मैंने बहुत ही आपकी बुक का ही, यार ये भी बुक मैंने आपकी बुक से ही बिल्कुल एग्जाम्पल लिए, कोई मैंने खुद नहीं बनाए हैं, ठीक है, मैं सच सच बोलता हूँ, मगर मेरा समझाने का, मैंने आपको ऐसा समझाया है कि अगर आप ध्यान से समझोगे आपके डाउट्स क्लियर है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, हमारा रूल नंबर 21। रूल नंबर 21 बिल्कुल अलग है। रूल नंबर 21 क्या कहता है, बहुत बार एग्जाम में आता है। देखो जो वर्ब होती है ना, कोई आपसे पूछेगा वर्ब क्या होती है, तो आप बोलोगे भाई वर्ब वो होती है जो एक्शन दिखाती है। तो मेरी बात ध्यान रखना, वर्ब ना दो तरीके की होती है, तीन तरीके की होती है। देखो एक वर्ब होती है जो एक्शन दिखाती है, एक वर्ब पोजेशन दिखाती है, अपना अधिकार दिखाती है, ठीक है। एक वर्ब जो होती है वो स्टेट दिखाती है, स्टेट कि आपका क्या स्टेट चल रहा है। जैसे मैं बोलूं आई प्ले क्रिकेट, तो मैं क्रिकेट खेलता हूँ, मतलब रेगुलर एक्शन है सिंपल प्रेजेंट में, तो भैया ये प्ले तो एक्शन वर्ब हो गई। बट मैंने बोला आई हैव अ कार, तो मैं ये बता रहा हूँ मेरे पास कार है, तो इसमें क्या पोजीशन है, इसमें तो कोई मतलब इसमें पोजीशन है, इसमें बेसिकली जब मैंने बोला आई हैव अ कार तो इसमें पोजीशन है, इसमें एक्शन का, इसमें एक्शन तो है नहीं। तो एक होता है वर्ब और एक होता है, एक एक्शन दिखाती है, एक होता है स्टेट और पोजीशन दिखाती है, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो जो वर्ब एक्शन दिखाती है वो आईएनजी फॉर्म में हो सकती है, मगर जो वर्ब पोजीशन या स्टेट दिखाती है वो कभी भी आईएनजी फॉर्म में नहीं होती। यही मैंने आपको शॉर्ट में समझा दिया मेरे भाई। अब आप ध्यान से देखो क्या क्या वर्ब है, सी, टेस्ट, स्मेल, हियर। देखो पहले तो अपने सारे सेंसेस ले लो, कान से आप ईयर से क्या करते हो, हियर करते हो, तो ये तो आपको याद रहेगा। नोज से आप स्मेल करते हो, टेस्ट टंग से करते हो, आंखों से देखते हो, तो ये सारे बात आप ध्यान रखना, ये सारे आईएनजी फॉर्म में नहीं होंगे। मैंने आपको लिंक करने का तरीका बता दिया। सी, टेस्ट, स्मेल, हियर, फिर पी से याद रखना प्रेफर, प्लीज, नोटिस, रिकॉग्नाइज, ठीक है। फिर कोई भी चीज आप जानते हो, समझते हो, सोच सकते हो, अनुमान लगा सकते हो, दोबारा जानते हो, समझते हो, सोच सकते हो, अनुमान लगा सकते हो, ठीक है। सोचना मतलब थिंक करना, जानना मतलब नो करना, मीन मतलब वही जानना समझना, माइंड मतलब वही माइंड से कोई चीज सोचना, रिमेंबर करना किसी चीज के बारे में सोच रहे हो, अनुमान मतलब अपने आप को देख रहे हो, सपोज कर रहे हो, तो ये सारे वर्ड आईएनजी फॉर्म में नहीं होंगे। मैं दोबारा लिंक करने का तरीका बता रहा हूँ, ठीक है। फिर मैंने बोला, जैसे आपको बोला मैंने आई ओन अ कार, कि मेरे पास एक गाड़ी है, यहाँ पे मैं एक्शन बता रहा हूँ, मैं तो ये बता रहा हूँ I own a car, मेरे पास भैया एक गाड़ी है, तो ये भी आईएनजी फॉर्म में नहीं होगा, मतलब जो मैंने लिखा वो सही लिखा है। तो जो पोजेशन दिखाए जैसे own, I have a car, have, belong, comprise, possess, contain, consist, ये सारे वर्ब आईएनजी फॉर्म में नहीं होंगे। फिर प्यार मोहब्बत वाले वर्ड जैसे लाइक, लव, फिर हेट वाले, नफरत वाले, like, dislike, love, adore, want, wish, desire, hate, ये सारे वर्ड आईएनजी फॉर्म में नहीं होंगे। फिर कोई चीज देखना, दिखना, कोई चीज अच्छी दिखती है किसी की तरफ देखना, नजर डालना, जो मैं बोल रहा हूँ ना ये बात दो तीन बार लिख लेना, काम आ जाएगा। जैसे look, seem, appear, affect, resemble, cost, require, become, hope, refuse, ये सारी आईएनजी फॉर्म में नहीं होंगी वर्ब्स, ठीक है। These all are static verbs, ठीक है ना, स्टेटिव वर्ब्स है वो। तो ये सारा आपका भैया आ गया समझ में। अब मेरी बात समझो जो मैं कहना चाह रहा हूँ, देखो अच्छे से समझना चीजों को। पहले हम एक, एक एग्जाम्पल देखते हैं, ठीक है। पहले मैं आपको एग्जाम्पल देता हूं। मैंने आपको बोला I am having a car. जैसे आप सेंटेंस पढ़ोगे आप बोलोगे यार VINAY KAKSHA वाले विनय सर ने बताया था I am having a car, ये हैव तो हमारी क्या है, ये हैव तो हमारी स्टेटिव वर्ब है, ये बता रही है मेरे पास कार है, यहाँ पे कोई एक्शन तो हो नहीं रहा। जब एक्शन नहीं हो रहा तो हम इसे आईएनजी फॉर्म में नहीं लिखेंगे, ये तो स्टेटिव वर्ब्स है, ठीक है, स्टेट बताती है। तो भैया ये हैविंग नहीं होगा, ये हैविंग कटेगा, क्या हो जाएगा, हैव होगा। जब ये हैव हटेगा, जब ये हैविंग आईएनजी फॉर्म नहीं लगानी तो भैया ये जो हेल्पिंग वर्ब है, जो ऑक्सिलरी वर्ब है, ये भी हट जाएगी। तो सेंटेंस क्या होगा, I have a car. अब मेरी बात समझो, एग्जामिनर ने आपको पेपर में जो क्वेश्चन दिया था ये दिया था प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस में, बट आपने इसका मतलब सेम रखने के लिए, दोबारा मतलब सेम रखने के लिए, मतलब इधर उधर ना हो, बस आपको ये बताना है कि मेरे पास कार है। आपने जब इसको ठीक करा तो ये अपने आप किस में कन्वर्ट हो गया, ये कन्वर्ट हो गया प्रेजेंट सिंपल या सिंपल प्रेजेंट कह लो या प्रेजेंट इंडेफिनिट कह लो। Are you getting my point? ये चीज क्लियर है? और अच्छा एग्जाम्पल दूंगा और अच्छे से दिमाग खुलेगा, आ जाओ देखते हैं। मैंने बोला this house is belonging to me, आपने बोला सर have belong, ये घर मेरा है, ये घर मुझसे बिलोंग करता है, पोजीशन दिखाने के लिए तो आईएनजी फॉर्म होगा नहीं, आपने ये काटा। तो जब ये कटा तो इसकी ऑक्सिलरी हेल्पिंग वर्ब भी कटी, तो सेंटेंस क्या हो गया, this house. अब एक हाउस है तो बिलोंग, खाली बिलोंग लिखोगे मगर ऐसे लगाओगे सिंगुलर वर्ब बिलोंग्स टू मी। दूसरा ध्यान रखना हमेशा कि बिलोंग के साथ एक फिक्स प्रेपोजिशन आता है, वो क्या होता है, टू होता है। बस खत्म हो गई कहानी। नेक्स्ट है I am seeing a man standing there, see ING form में नहीं होता, जैसे ही आप ये हटा के खाली सी लिखोगे ये एम भी हटाना पड़ेगा, सेंटेंस बन गया I see a man standing there. तो सिंपल प्रेजेंट सिंपल प्रेजेंट में अपने आप सेंटेंस कन्वर्ट हो रहा है, ठीक है। आ जाओ नेक्स्ट देखते हैं। मैंने बोला।
I am not meaning anything wrong. जैसे मैंने बोला तो मैंने बोला यार मीन, ये ना ना कहाँ गया, मीन वाला भी आईएनजी फॉर्म में नहीं होता, तो यहाँ से मैंने मीनिंग हटाया, मीन लिखा, तो ये हेल्पिंग वर्ब भी हटेगी, जब हेल्पिंग वर्ब हटेगी तो नॉट में मैं कर नहीं सकता, तो ये भी हटेगा। अब जब मैं ये हेल्पिंग वर्ब हटा रहा हूँ एम वाली, मैं इसलिए हटा रहा हूँ मेरे भाई क्योंकि ये तो आईएनजी फॉर्म लगाने के लिए इसे प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस में बनाया गया, बट ये स्टेटिव वर्ब है, एक्शन वर्ब नहीं है, तो ये आईएनजी फॉर्म में नहीं हो सकता, इसलिए मैंने यहाँ पे खाली मीन लिखा। मगर मैं अगर लिखता आई, ये एम भी कट गया नॉट भी कट गया, तो हो जाएगा I mean anything wrong, ठीक है, तो ये तो सेंटेंस ही गलत हो गया। वो बोलना चाह रहा है आई मतलब I am not meaning anything wrong, मेरा कोई गलत मतलब नहीं था, जो मैंने आपको बोला आपको बुरा लगा, मतलब मेरा इसको ऐसी इंटेंशन नहीं थी, मुझे सेंटेंस को नेगेटिव में बनाना है। अब ये सिंपल प्रेजेंट में जा रहा तो सिंपल प्रेजेंट में नेगेटिव बनाने के लिए मैं यूज करता हूँ डू का, डू के साथ नॉट लगा के, डू या डस का, तो I do not mean anything wrong. इससे आपका क्या हुआ, मीनिंग सेम रहा, बस टेंस का थोड़ा इधर उधर फर्क पड़ गया। देखो डेप्थ में गए हैं, कंफ्यूज मत होना, बहुत बेसिक था ये भी। नेक्स्ट है he is owing a car. फिर भैया इधर देखो ऊपर ओन, ओन भी हम यूज नहीं करते, ये रहा ओन, तो क्या हो जाएगा, ओइंग हटेगा, इस भी हटेगा, तो क्या हो जाएगा, ही ओन अ कार। जैसे ही आप ये लिखोगे बिल्कुल सही है, बिल्कुल गलत है सर। गलत क्यों है, क्योंकि जैसे ही आपने लिखा ही, ये ओइंग हटा के ओन लिखा, तो मेरे भाई ये सिंगुलर है, यहाँ पे एस भी तो लगाओगे, ही ओन्स अ कार, ये सही है। ये छोटी चीज ध्यान रखना, जब सेंटेंस इंप्रूवमेंट में आएगा तो दोनों ऑप्शन में होते हैं पेपर में, ठीक है। नेक्स्ट है I am knowing you, know के साथ आईएनजी नहीं आती, क्या होगा, I know you, मैं तुम्हें जान, जान रहा हूं या मैं तुम्हें जानता हूं, खुद ही देख लो, तो एम भी हटेगा, क्या होगा, I know you. तो ये सारी वर्ब्स हैं जिनके साथ आईएनजी फॉर्म नहीं आता, बट कुछ एक्सेप्शन होती है, जब हैव हो, सी हो, लुक हो, इनके साथ कुछ एक्सेप्शन हो जाती है। जैसे हैव का जब मतलब पोजेशन दिखाना ना हो, जब हैव का मतलब जैसे मैं बोलूं I have a car, तब तो ये आईएनजी फॉर्म में नहीं होगा कि मैं बोलना चाहता हूँ पोजीशन दिखाना, मेरे पास एक गाड़ी है। मगर जब हैव का मतलब यहाँ पे पोजीशन दिखाना, अधिकार दिखाना, जब हैव का मतलब पोजीशन दिखाना ना हो, खाना हो, मस्ती करना हो, फन करना हो, लंच करना हो, तो ये आईएनजी फॉर्म में हो सकता है। कैसे, जैसे मैं बोलूं I am having a lunch, तो यहाँ पे पोजीशन दिखा रहा हूँ कि मेरे पास लंच है, नहीं मैं लंच करना कर रहा हूँ, मैं लंच करने जा रहा हूँ, मैं ये सेंस दे रहा हूँ, मतलब खाना। जब ऐसे एक वर्ब यहाँ पे एक्शन की तरह यूज हो रही है, वो ऐसे दिखा रही हो, तो वो आप आईएनजी फॉर्म में यूज कर सकते हो। जैसे मैं बोलूँ I am having a piece of cake, तो मैं पीस ऑफ केक खा रहा हूँ, ये नहीं कि मेरे पास है, ठीक है। मीनिंग से जाना, तो ये चीजें भी ध्यान रखना, अच्छे से नोट करके नोट्स बना लेना, और पहले की जो पांच वीडियोस है वो जरूर देख लेना मेरे भाई, ठीक है। तो ये आपके इक्कीस, बीस, इक्कीस दोनों कवर हो गए। नेक्स्ट देखते हैं बाईस वाला, avoid using double comparatives and double superlatives. अब ये क्या चीज है, ठीक है, जैसे मैंने बोला गुड, तो गुड होता है मेरा पॉजिटिव डिग्री। गुड क्या होता है? Positive degree. फिर मेरा होता है बेटर, बेटर क्या होता है मेरा? कंपेरेटिव डिग्री, कंपेरेटिव। और बेस्ट, बेस्ट क्या होता है मेरा? सुपरलेटिव डिग्री। क्या होता है? सुपरलेटिव डिग्री, ठीक है। पॉजिटिव डिग्री, कंपेरेटिव, सुपरलेटिव, ये आपको पता है। तो ये कह रहा है कि ये तो यूज हो सकते हैं, ठीक है। पहले मैं आपको बता देता हूँ, जब आप एक बंदे की क्वालिटी की बात कर रहे हो, एक बंदे की तारीफ चल रही हो, एक बंदे के बारे में बात कर रहे हो, तो आप पॉजिटिव डिग्री का यूज करते हो, ठीक है। जैसे मैं बोलूँ ही इज गुड, जैसे मैं बोलूँ he is a good player, तो गुड वहां पे एडजेक्टिव है। जैसे इधर देखो यार, मैंने बोला he is a good player, तो ये प्लेयर आपका नाउन है, ये गुड आपका एडजेक्टिव है, ये ए आपका आर्टिकल है, ये प्रोनाउन है और ये आपका लिंकिंग वर्ब है, ठीक है ना। मेन वर्ब का काम कर रही है इस, ठीक है। यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब तो है नहीं इस। तो जैसे मैंने गुड बोला, ये गुड आपका क्या हुआ, ये गुड आपका पॉजिटिव डिग्री ऑफ एडजेक्टिव है, क्योंकि एक ही बंदे की तारीफ कर रहा है, तो एक बंदे के लिए पॉजिटिव डिग्री। बेसिक भी क्लियर हो रहे हैं। दो बंदों का कंपैरिजन हो तो कंपेरेटिव डिग्री, दो से ज्यादा हो, दो से ज्यादा हो, तीन हो, चार हो, पांच हो तो सुपरलेटिव डिग्री, ठीक है। ये चीज समझ में आ गई आपको, बेसिक था बिल्कुल अच्छे समझेंगे। ये कह रहा है कि दो कंपेरेटिव, दो कंपेरेटिव वाले वर्ड्स एक साथ नहीं आ सकते, दो सुपरलेटिव वाले वर्ड एक साथ नहीं आ सकते, ठीक है। जैसे मैंने बोला he is the most cleverest of all the officers, clever positive degree है, इसका बनता है क्लेवरर और इसका बनता है क्लेवरेस्ट, ठीक है। तो ये तो सुपरलेटिव डिग्री है। तो जब ये सुपरलेटिव अपने आप में ही है कि उन सारे ऑफिसर्स में से ये सबसे तेज है, ये सबसे क्लेवर है, तो ये तो इंटेंसिटी दिखा ही रहा है सुपरलेटिव। तो मगर मोस्ट भी सुपरलेटिव है तो मोस्ट यहां से हट जाएगा। डबल सुपरलेटिव डबल कंपेरेटिव साथ में नहीं आते। गलती से पेपर में क्लैरिटिव क्लेवरेस्ट मत हटा देना, तो he is the most of all the नहीं होगा ना, तो मोस्ट हटाना आपने, ठीक है। नेक्स्ट है this is more better than that. अब ये क्या है मोर बेटर देन डेट? भाई बेटर देखो, मोर होता है कंपेरेटिव का डिग्री बढ़ाने के लिए और मोस्ट होता है सुपरलेटिव के बढ़ाने के लिए। बेटर, गुड, बेटर, ये खुद कंपेरेटिव है, कंपेरेटिव के साथ then आता है, ये भी आपको पता होना चाहिए, तो मोर हट जाएगा यहाँ पे। फिर है he is more wiser than his brother, फिर मोर हटेगा यहाँ पर। He is wiser than his brother, बिल्कुल सही है। वाइज, वाइजर, वाइजर्स, ये कंपेरेटिव है, ठीक है ना। ये चीज ध्यान रखना, बिल्कुल अच्छे से आपको आनी चाहिए। अब आप मेरी एक बात देखो, कुछ वर्ड्स होते हैं, जैसे मैं आपको बोलूं ब्यूटीफुल, मेरी बात समझना जो मैं कह रहा हूं। जैसे मैंने बोला वाइज, वाइज हो गया पॉजिटिव डिग्री, तो आपने इसका बनाया वाइजर, फिर आपने इसका बना दिया सुपरलेटिव वाइजेस्ट, ईयर लगा के बनाया कंपेरेटिव और ईएसटी लगा के बनाया सुपरलेटिव, सही है। मगर जैसे ही मैंने आपको बोला ब्यूटीफुल, तो इसका आप ब्यूटीफुलर, ब्यूटीफुलेस्ट तो बना नहीं सकते, इसका बनाते हो मोर ब्यूटीफुल।
कंपेरेटिव और सुपरलेटिव बनाते हो मोस्ट लगा के, मोस्ट ब्यूटीफुल, ब्यूटीफुलर, ब्यूटीफुलेस्ट तो नहीं करते। क्यों नहीं करते? That is called syllable. जब भी आपके सिलेबल दो या दो से ज्यादा, जब भी आपके सिलेबल दो से ज्यादा आ रहे हो तब आप सुपरलेटिव और कंपेरेटिव बनाते हो मोर और मोस्ट लगा के। सर ये सिलेबल क्या, देखो ध्यान से समझना, जब मैंने बोला वाइज तो मैंने एक ही बार बोल दिया वाइज, देखो कैसे वाइज एक ही बार में, कहीं मैं रुका, कहीं मेरी जीभ रुकी, कहीं में मैंने पॉज लिया, नहीं लिया, तो यहाँ पे सिलेबल तो एक ही था, वाइज खत्म। मैंने बोला क्लेवर, देखो दो सिलेबल आ गए, कैसे? क्लेवर, क्ले एक बार रुका, यहाँ पे एक सिलेबल आया, क्लेवर खत्म, ठीक है ना, मुझे बोलना पड़ा। अब इधर देखो यहाँ क्या, मैं क्या बोल रहा हूँ ब्यूटीफुल, मैं क्या बोल रहा हूँ ब्यूटीफुल, तो देख रहे हो दो से ज्यादा सिलेबल, जैसे मैंने बोला ब्यू, मैं ऐसे नहीं बोल रहा ब्यूटीफुल, तेजी से, अब तेजी से बोलोगे तो हो ही जाएगा। मैंने बोला जैसे कि वाइस एक बार में हो गया, मैंने बोला क्ले, जैसे मैं बोल रहा हूँ क्लेवर, तो देखो क्ले में भी रुक रहा हूँ, क्लेवर, तो एक आ गया यहाँ पर। अब मैंने बोला ब्यूटीफुल, देखो बेसिक समझो, मैंने बोला ब्यूटीफुल, तोड़ो से ब्यू, यहाँ रुका मैं एक, टी दूसरा हुआ फुल, ठीक है, तो ब्यूटीफुल। तो ऐसे जब मोर देन या, या दो सिलेबल आ रहे हो तो आप मोर ब्यूटीफुल मोस्ट ब्यूटीफुल आगे कंपेरेटिव और सुपरलेटिव बनाते हो। अगर ये चीज आपको अच्छी लगी हो, नहीं पता हो तो मुझे कमेंट करके जरूर बताना, हमारा उत्साह बढ़ेगा तो हम भाई और अच्छे से वीडियो बनाएंगे, ठीक है। आ जाओ नेक्स्ट है, she is the most intelligent girl in the class, ठीक है, she is the most intelligent अब girl in the class, sorry. अब देखो, अब इन, जैसे इंटेलिजेंट बोलोगे कैसे बोलोगे, इंटेलिजेंट या इंटेलिजेंट, तेज से ही बोलोगे इंटे, तो एक यहाँ पे रुका, फिर एक यहाँ पे रुका और फिर हुआ। तो यहाँ पे ऐसे जब सिलेबल ज्यादा आ रहे हो तो उनका सुपरलेटिव ऐसी बनता है, दा भी आ रहा है, सेंटेंस बिल्कुल सही है, नो एरर, ठीक है। मगर नीचे वाला सेंटेंस देखो, जब मैं बोल रहा हूँ she is the most smartest girl, तो भैया स्मार्टेस्ट यार कैसे हो जाएगा, जब मैंने बोला स्मार्ट तो ये तो पॉजिटिव है, इसका कंपेरेटिव बनता है स्मार्टर और फिर इसका सुपरलेटिव बनता है स्मार्टेस्ट, ऐसे बनता है। तो ये तो अपने आप में सुपरलेटिव हो गया ना, तो इस सुपरलेटिव के साथ मैं मोस्ट कैसे लगा सकता हूँ, मोस्ट तो सिलेबल वालों के साथ लगाता हूँ तो ज्यादा आते हैं, समझ गए, are you getting my point, ये चीज ध्यान रखना, ठीक है। फिर है she is feeling more better, भाई बेटर कंपेरेटिव है, बेटर के साथ कंपेरेटिव डिग्री नहीं आएगी, अगर लगानी है थोड़ा सा दिखाने के लिए तो आप मच का यूज करो, वो बेटर होता है। मच आपका यूज हो सकता है कंपेरेटिव के साथ। वीडियो अच्छी लग रही हो मेरे भाई तो जरूर बता देना, लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना चैनल को, सब्सक्राइबर बढ़ा दो हमारे थोड़े। नेक्स्ट आते हैं हम अपने रूल नंबर ट्वेंटी थर्ड में। रूल नंबर ट्वेंटी थर्ड बहुत ही आसान है और पेपर में सेंटेंस इंप्रूवमेंट में क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। क्या है ये, कह रहा है जब भी आपके एज एज या सो एज हो रहे हो, पहले तो मतलब समझो, एज एज का मतलब होता है, मतलब क्या, उतना जितना, पॉजिटिव सेंस में, ये पॉजिटिव में भी आप यूज कर सकते हो और नेगेटिव में भी, बट जो सो एज होता है वो हमेशा लगभग नाइन्टी परसेंट यूज होता है नेगेटिव सेंस में। इंग्लिश में exceptions are always there, exception तो हो गई होगी।
बट इतना ध्यान रखना आपका ये यूसेज के हिसाब से नहीं आता एज एज सो एज, ये तो एज एज तो दोनों में यूज हो सकता है, पॉजिटिव भी नेगेटिव भी, सो एज नेगेटिव में होता है। मगर आपका आता है कि जब एज एज के बीच में या तो कोई एडजेक्टिव या एडवर्ब आपको डालना होता है ना, तो हमेशा ध्यान रखना वो हमेशा आप डालोगे किसमें, पॉजिटिव डिग्री में, पॉजिटिव डिग्री। जैसे कि ये एज एज आया, अब इस एज एज के बीच में मैंने लिख दिया बेटर, तो ये गलत है। क्यों गलत है? आप बोलोगे सर इसके बीच में अगर कोई एडजेक्टिव डालना है तो वो आएगा पॉजिटिव डिग्री, तो आपका क्या हो जाएगा एज गुड एज, क्योंकि इसकी पॉजिटिव गुड होती है, ठीक है। एग्जाम्पल देखते हैं, मैंने बोला he is as good as his brother, वो उतना अच्छा है जितना उसका भाई है, ठीक है। तो एज एज आ रहा है, पॉजिटिव डिग्री आ रही है, बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है he is not so good as his brother, so as negative में आता है, पॉजिटिव डिग्री आ रही है, बिल्कुल सेंटेंस सही है। बट जैसे ही मैंने सेंटेंस दिया आप लोगों को ही रैन एज फास्टर, आप बोलोगे यही एरर है क्योंकि सर एज एज के साथ कंपेरेटिव नहीं, आपका पॉजिटिव डिग्री आती है जो कि फास्ट होता है, फास्ट फास्टर फास्टेस्ट। क्लियर है मेरे भाई बात? तो इधर देख लो एक बार आपने क्या क्या समझा, इधर देख लेंगे हम अच्छे से। हमने आज देखा कि भैया पहले हमें पांच GRAMMAR की वीडियो को रिवाइज करना है, फिर छठी वीडियो में हमने ये देखा जो पहला एक्शन होगा उसके साथ पास्ट परफेक्ट, दूसरे के साथ सिंपल पास्ट, एग्जाम्पल हमने करे तीन चार और अच्छे समझा। फिर हमने वर्ब्स देखी कि स्टेटिव वर्ब कौन से होते हैं, पाँच छह एग्जाम्पल इसके करें। फिर हमने डबल कंपेरेटिव का यूज देखा, वो भी अच्छे से हमने करा, सिलेबल समझा, फिर हमने एडवर्ब देखा। तो एक छोटी सी बीस बाईस मिनट की वीडियो में, पंद्रह मिनट की वीडियो में आपने चार पांच रूल समझ लिए, जो कि मेरे भाई अगर मैं ऑफलाइन सेंटर में पढ़ाता हूँ ना तो एक डेढ़ घंटा ले जाता है। अगर किसी भाई बहन को हमारा कोर्स देखना हो, बेसिक ENGLISH बेसिक से लेकर एडवांस तक लेना हो, तो वो हमारी ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी की इन्फॉर्मेशन यहाँ पर है, देख लीजिए। चैनल को सब्सक्राइब कर देना, नीचे Telegram link है वो जरूर ज्वाइन कर देना, वीडियोस का आप, आपको वीडियोस का पता लगता रहेगा, ठीक है। तो आपके लिए लास्ट में जाते जाते एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि देखो हमारी जो ऐप है वो लॉन्च हो गई है VINAY KAKSHA नाम से, ठीक है। आप गूगल प्ले स्टोर पे एंड्रॉयड वाले, जो एंड्रॉयड बच्चे एंड्रॉयड फ़ोन यूज़ करते हैं वो प्ले स्टोर पे जाके VINAY KAKSHA लिखेंगे तो आपको हमारी ऐप मिल जाएगी, ठीक है ना। आप आईओएस वाले के लिए मैंने नीचे एक लिंक डाल दिया आईओएस वालों के लिए, तो वो वहाँ से जाके डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। गूगल प्ले स्टोर में जैसे आप VINAY KAKSHA लिखोगे तो ये आपका ऐसा स्क्रीन खुलेगा, आपको इंस्टॉल करके ओपन करना है। इसके बाद आप आ जाएंगे इस इंटरफेस में, ठीक है। जैसे आपके आगे ये इंटरफेस स्टार्ट होगा तो अगर ऐसा आपको कोर्स दिख जाएगा इंटरफेस खोलने के बाद, अगर नहीं दिखे तो आप नीचे स्टोर पे क्लिक कर लेना, फिर आपको एक कोर्स दिखाई दे जाएगा, ठीक है। ये कोर्स मेरे भाई आपका SSC, CGL, CGL mains, CPO, CDS, NDA, ठीक है, CHSL, MTS, जितने भी एसएससी के एग्जाम है मेरे भाई, DSSSB वालों को बहुत अच्छे से कवर करेगा। DSSSB PGT, PRT, जितने भी आपके एग्ज़ाम है, KVS आ रहा है, TGT है, जितने भी आपके टीचिंग के एग्ज़ाम है, उनको english का मैंने एक ऐसा कोर्स बनाया है जिसमें टोटल 55 से 60 वीडियोस रहेंगी, ठीक है। अभी इसमें आपको फोर, 40 वीडियो शो होगी क्योंकि अभी कोर्स में मैं लाइव भी लूँगा, 5 सेशन मेरे साथ आप लाइव भी लोगे इसमें, ठीक है। और अभी भी मैं इसमें वीडियोस ऐड ऑन करता जा रहा हूँ, तो आप पढ़ते जाएंगे। जो भी आपको डाउट लगेगा, जो बच्चा इस कोर्स को लेगा वो मेरे से इस नंबर पे क्या करेगा, व्हाट्सएप पे अपने मेरे भाई डाउट्स भेजेगा, मैं उनको हाथों हाथ बता दूंगा। मैं आपको पूरा एग्जाम के लिए गाइड करूंगा, चाहे वो कोई सा भी आपका एग्जाम हो, CGL हो, कुछ भी होगा, जो ये कोर्स लेगा, ठीक है। दूसरी चीज़ मेरे भाई, इस कोर्स की वैल्यू आपको ट्रिपल नाइन दिख रही होगी, तो ट्रिपल नाइन इसकी वैल्यू नहीं है। वैसे कोर्स की वैल्यू मैंने ट्रिपल नाइन लगा रखी है, मगर अभी फर्स्ट हमारे 200 बच्चों के लिए मैंने डिस्काउंट ले रखा है, तो आपका जो कोर्स है तो 200 रुपीज़ ऑफ हो जाएगा आपका। तो ये 799 में, मात्र 799 में आपको पड़ेगा, ठीक है। तो जिसको लेना हो वो ले सकता है। बाकी अपना यूट्यूब की वीडियोस आती रहेंगी, मैराथन्स आती रहेंगी, ठीक है, तो करते रहे। english grammar के लिए बहुत बच्चे बोलते थे कि सर कैसे करें, बहुत दिक्कत आती है, तो उनके लिए मैंने कोर्स निकाल दिया, ठीक है। तो जल्दी आपका वोकैब का कोर्स भी आएगा, ये पेड कोर्स है, टेंशन मत लेना। यूट्यूब पे भी प्रॉपर क्लासेस होंगी। जिनको बेसिक में दिक्कत है, जो मीडिएटर लेवल में पहुंच गए हैं, जिनको नहीं समझ में आता हम कैसे तैयारी करें, ये उनके लिए कोर्स रहेगा, जिसमें आपकी पूरी english, सारी पार्ट ऑफ स्पीच, जितना भी आपकी पार्ट ऑफ स्पीच है, देखो इसमें आपका जितनी पार्ट ऑफ स्पीच है, आपकी नाउन से लेकर एडवर्ब तक, preposition, fix preposition, syntax, clauses किसे कहते हैं, बेसिक सारी चीज़ें आपकी कवर हो रही हैं बहुत अच्छे से, ठीक है। तो चलो गाइस अब मैं चलता हूँ, रेगुलर आपकी वीडियोस तो आती रहेगी यूट्यूब पे, ठीक है। किसी को कोई भी डाउट है तो इस नंबर पे आप मुझे कॉल कर सकते हैं, ठीक है, और मेरे से आपकी बात करवा देंगे, जो भी उठाएगा वो मेरे से आपकी बात कराई देगा, ठीक है। तो चलिए guys, thank you, have a nice day.